गुड मॉर्निंग बच्चों। हम पढ़े क्लास एट्थ की हिंदी की बुक। चैप्टर सेकंड है, हमारा कंप्लीट नहीं हुआ था। ये हम यहाँ तक थे कि सहसा मुझे बबलू का ध्यान हो आया और मैंने सोचा कि मिल आऊँ। अतः शाम को मैं घूमते घूमते उसके घर चला गया। बदलू वहीं चबूतरे पर एक नीम के नीचे एक खाट पर लेटा था। नमस्ते बदलू काका, मैंने कहा। नमस्ते भैया, उसने मेरी नमस्ते का उत्तर दिया और उठकर खाट पर बैठ गया। परंतु उसने मुझे पहचाना नहीं और देर तक मेरी ओर निहारता रहा। मतलब उसने मेरी नमस्ते का उत्तर तो दिया और खाट पर बैठ गया, लेकिन मुझे पहचान नहीं पाया और मैं मुझे देखता रहा, निहारता यानी कि देखता रहा। मैं हूँ जनार्दन काका, आपके पास से गोलियाँ बनवा कर ले जाता था। मैंने अपना परिचय दिया कि मैं हूँ जनार्दन काका, आपके पास से जो गोलियाँ बनवा के ले जाता था। बदलू फिर भी चुप रहा, मानो वह अपनी स्मृति पलटकर अतीत के चित्र उतार रहा हो। बदलू चुप रहा क्योंकि उसको समझ में नहीं आ रहा, स्मृति यानी याद कर रहा था कि कौन है वो। तब एकदम बोल पड़ा, आओ आओ लल्ला बैठो। फिर एकदम याद आया उसे, उसने बोला आओ आओ लल्ला बैठो, बहुत दिन बाद गांव आए हो। हाँ, इधर आना नहीं हो सका काका, मैंने चारपाई पर बैठते हुए उत्तर दिया कि इधर आना नहीं हो पाया। कुछ देर फिर शांति रही। मैंने उधर उधर दृष्टि दौड़ाई, यानी अपनी मैंने इधर उधर निगाह दौड़ाई, ना तो मुझे उसकी मचिया ही नजर आई और ना ही भट्टी। मचिया वो बताया था ना आपको, सूत का बना हुआ, उस पर बैठते हैं, चारपाई हो या स्टूल जैसा, ना तो वो नजर आई और ना ही भट्टी। जो भट्टी चलती थी उस पर लाख के कड़े बनाते थे वो। आजकल काम नहीं करते काका, मैंने पूछा कि आजकल कोई काम नहीं करते हो? नहीं लल्ला, काम तो कई साल से बंद है। मेरी बनाई हुई चूड़ियाँ कोई पूछे तब ना, कि मतलब अब तो मेरी बनाई चूड़ियों को कोई पूछता ही नहीं है। गांव-गांव में कांच का प्रचार हो गया है। वह कुछ देर चुप रहा, फिर बोला, मशीन युग है ना यह लल्ला, कि अब तो कांच का प्रचार हो गया है क्योंकि अब मशीन से काम होता है। आजकल सब काम मशीन से होता है, खेत भी मशीन से जोते जाते हैं और फिर सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है, वो लाख में कहाँ संभव है। फिर काका बोला कि जो कांच की चूड़ियों में सुंदरता होती है, जो अच्छी दिखती हैं, वो लाख की चूड़ियों में कहाँ संभव है। लेकिन कांच बड़ा खतरनाक होता है, बड़ी जल्दी टूट जाता है, मैंने कहा। मैंने फिर ये कहा कि कांच बहुत खतरनाक होता है, टूट जाता है।
और नाजुक तो फिर होता ही है लल्ला। कहते कहते उसे खांसी आ गई और वह देर तक खांसता रहा। मुझे लगा उसे दमा है। अवस्था के साथ साथ उसका शरीर ढीला हो चुका है। अवस्था यानी कि उम्र उम्र के साथ साथ उसका शरीर भी ढीला हो चुका है। उसके हाथों और माथे पर नसें उभर आई थी, जो लाइनें होती है ना, लकीरें, वो जाने कैसे उसने मेरी शंका भांप ली और बोला, दमा नहीं है मुझे, फसली खांसी है, यही महीने दो महीने से आ रही है, दस पंद्रह दिन से ठीक हो जाएगी। उसने कहा था ना, सोचा कि दमा तो नहीं है, लेकिन उसने वो भाप लिया, बोला कि नहीं मुझे दमा नहीं है, ये खांसी है जो कुछ दिनों में ठीक हो जाएगी, दस पंद्रह दिन में। मैं चुप रहा। मुझे लगा उसके अंदर कोई बहुत बड़ी विपदा छुपी है, परेशानी। मैं देर तक सोचता रहा कि इस मशीन युग ने कितने हाथ काट दिए हैं। कुछ देर फिर शांति रही जो मुझे अच्छी नहीं लगी। आम की फसल अब कैसी है काका? मैंने फिर पूछा कि आम की, आम की फसल कैसी है? कुछ देर पश्चात मैंने बात का विषय बदलते हुए पूछा। अच्छी है लल्ला, बहुत अच्छी है, उसने लहक कर उत्तर दिया और अंदर अपनी बेटी को आवाज़ दी, अरे रज्जो, लल्ला के लिए आम तो ले आ। फिर मेरी ओर मुखातिब होकर बोला, माफ़ करना लल्ला, तुम्हें आम खिलाना भूल ही गया था। मुखातिब नहीं नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए हैं। मैं बोला, नहीं काका, आम तो इस साल मैंने बहुत खाए हैं। वाह वाह, बिना आम खिलाए कैसे जाने दूँगा तुम तुमको। बधुआ ने कहा कि ऐसे कैसे, मतलब बिना आम खाए हुए तुमको जाने दूँगा। मैं चुप हो गया। मुझे वे दिन याद हो आए जब वह मेरे लिए मलाई बचाकर रखता था। गाय तो अच्छी है ना काका? मैंने फिर पूछा कि काका गाय तो अच्छी है ना? गाय कहाँ है लल्ला, दो साल हुए बेच दिए, कहाँ से खिलाता, मतलब गाय को मैं कहाँ से खिलाता। इतने में रज्जो उसकी बेटी अंदर से एक डल डलिया में ढेर सारे आम ले आई। किसकी बेटी? बधुआ की। रज्जो बेटी अंदर से डलिया में बहुत सारे आम ले आई। यह तो बहुत है काका, इतने कहाँ खा पाऊँगा, मैंने कहा। वह बोला कि आ, काका आम तो बहुत हैं, मैं कहाँ खा पाऊँगा। आज के लिए इतना ही, फिर आगे के लिए देखते रहिए हमारी वीडियो। धन्यवाद।